दोस्तों Facebook अर्निंग कोर्स के पार्ट सिक्स में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं Facebook के ऊपर वीडियो अपलोड करने का सही तरीका क्या है। जितना इंपॉर्टेंट एक वीडियो को अच्छा बनाना होता है, उतना ही इंपॉर्टेंट उस वीडियो को सही तरीके से Facebook पर अपलोड करना होता है। बहुत सारे लोगों को तो यही नहीं पता कि वीडियो को अपलोड कहां पे किया जाता है और अपलोड करते टाइम किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। तो आज के इस वीडियो को गलती से भी स्किप मत करना, क्योंकि आज मैं आपको बताऊंगा वीडियो को अपलोड करने का सही तरीका। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं पूरी मोटिवेशन के साथ, एक खुशी के साथ कि भाई से आज कुछ नया सीख कर जाएंगे। तो दोस्तों सबसे पहले बात आती है वीडियो को अपलोड कहां करना है। आपको अपने मोबाइल के ऊपर facebook dot com website खोलनी है ब्राउजर के अंदर। जब आप खोल लोगे, लॉगिन कर लोगे, तो उसके बाद यहाँ पे थ्री लाइन्स होंगी, इन पे क्लिक करना है जो सेटिंग का बटन होता है। उसके बाद यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा पेजेस का, इन पेजेस के बटन पे क्लिक कर लेना है। अब आपको अपने पेज को सेलेक्ट करना है जिसपे वीडियो डालनी है। तो यहाँ पे मैं स्विच नाउ पे क्लिक कर लेता हूँ। अब मेरे पास इस तरीके से ये मेरा पेज का ऑप्शन आ जाएगा। अब मुझे यहाँ पे क्या करना है, मैं यहाँ पे अपने पेज पे जाऊंगा। सपोज यहाँ पे पेज पे कैसे जाएंगे, यहाँ पे मैं आ जाता हूँ, ये ऊपर ऑप्शन मिलेगा यूज़र का, इस पे क्लिक कर देता हूँ और अपने पेज पे आ जाता हूँ। उसके बाद यहाँ पे मैं थ्री डॉट्स पे क्लिक करूँगा जो लाइन है, और डेस्कटॉप मोड को ऑन कर दूंगा। जैसे ही मैं इसको करता हूँ तो मेरे पास यहाँ पे इस तरीके से ये चीज़ आ जाएगी। तो यहाँ पे मैं इसको पूरा ऊपर करता हूँ और यहाँ से अपने पेज पे आ जाता हूँ। तो यहाँ से जैसे मैं अपने पेज पे आऊँगा ये ऑप्शन आ जाएगा। इसके बाद यहाँ पे राइट साइड में, लेफ्ट साइड में आपको ऑप्शन मिलेगा प्रोफेशनल मोड का, प्रोफेशनल डैशबोर्ड का, आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ये वाली चीज़ आ जाएगी। यहाँ पे आपको लेफ्ट साइड में ऑप्शन मिलेगा कंटेंट का, यहाँ पे कंटेंट के बटन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आ जाएगा। अभी हमने यहाँ पे एक भी पोस्ट नहीं डाली है, तो यहाँ पे क्रिएट अ पोस्ट का बटन आएगा और इस तरीके से ये ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पे आपको वीडियो वाले बटन पे क्लिक करना है, पहला फोटो का है तो यहाँ पे मैं वीडियो वाले बटन पे क्लिक करता हूँ। तो यहाँ पे ये लाइव का आ गया कि अगर आप लाइव जाना चाहते हो तो भाई हम लाइव नहीं जाना चाहते तो मैं बैक कर लेता हूँ। वो लाइव का बटन था, वीडियो वाला नहीं था। तो मैं यहाँ पे दोबारा से क्रिएट पोस्ट पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे ये फोटो वीडियो वाला पहला ऑप्शन है और प्लस के बटन पे क्लिक करेंगे, एलो के बटन पे क्लिक करेंगे। जो हमारी वीडियो है उसको हमें सेलेक्ट करना है। तो मैं यहाँ पे ब्राउज पे भी क्लिक करके सेलेक्ट कर सकता हूँ। तो फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं आ गया और इसके बाद मैं यहाँ पे आता हूँ गैलरी में, ठीक है। तो यहाँ पे मेरे पास गैलरी का ऑप्शन भी होगा। तो यहाँ पे मैं वीडियो को सेलेक्ट कर लेता हूँ जो वीडियो मैं अपलोड करना चाहता हूँ। तो ये वाली वीडियो है जिसे मैं अपलोड करना चाहता हूँ, ठीक है। ये मेरे पास यहाँ पे आ गई। अब यहाँ पे मेरे पास मैं आवाज़ को कम कर देता हूँ ताकि ये रिकॉर्ड ना हो। अब यहाँ पे आ गया। अब ये मुझसे कह रहा है कि इसको एज अ रील अपलोड करो। तो यहाँ पे हम नेक्स्ट के बटन, प्रीवियस के बटन पे क्लिक करेंगे और नेक्स्ट के बटन पे क्लिक करेंगे, दोबारा नेक्स्ट के बटन पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे हमारे पास ये वाला ऑप्शन आ जाएगा। तो वीडियो को तो मैं यहाँ पे पॉज कर देता हूँ और यहाँ पे ये ऑप्शन आ जाएगा। अब यहाँ पे आपको ऐड डिटेल्स का ऑप्शन आ रहा है। यहाँ पे आपको तीन चीज़ें समझनी है। अब वो तीन चीज़ें क्या हैं वो मैं आपको स्टेप बाय स्टेप समझाता हूँ, जो वीडियो अपलोड करते टाइम हर इंसान को पता होनी चाहिए। सबसे पहली चीज़ है कि कीवर्ड्स क्या होते हैं। देखो, जब भी आप गूगल पे कुछ सर्च करते हो, फॉर एग्जांपल आपने सर्च किया Facebook से पैसा कैसे कमाएं, मतलब आपको सर्च जब करते हो तो जो सर्च करते टाइम जो लिखता है इंसान उसको कीवर्ड बोलते हैं। ऐसे ही Facebook पे बहुत सारे लोग जब आते हैं तो सर्च करते हैं Facebook पे। सपोज उन्होंने सर्च किया ऑनलाइन पैसा कैसे कमाएं, ठीक है, ब्यूटी टिप्स या फिर फनी वीडियोस। तो जो लोग Facebook पे लिख के चीज़ें सर्च करते हैं ना, इनको कीवर्ड्स बोलते हैं। तो आपको क्या करना है, जब आप यहाँ पे डिस्क्रिप्शन लिखोगे, दूसरी चीज़ है डिस्क्रिप्शन, आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन जरूर लिखनी है और डिस्क्रिप्शन में आपको कीवर्ड्स को ऐड करना है। मैं आपको एग्जांपल से बताता हूं कि यहाँ पे जो मैंने वीडियो डाली है वो ईएमआई से रिलेटेड है कि जो पहली ईएमआई होती है उसमें क्या-क्या चीज़ें इंक्लूड होती हैं। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, जैसे कि मैं लिख के दिखाता हूँ फिर आपको बताता हूँ मैंने कैसे डिस्क्रिप्शन में कीवर्ड्स को डाला। तो हमारी दो चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। डिस्क्रिप्शन क्या होती है कि जो भी वीडियो डाल रहे हैं उससे रिलेटेड हमें यहाँ पे लिखना है कि ये वीडियो किस चीज़ से रिलेटेड है, और उस डिस्क्रिप्शन में हमें कीवर्ड्स को इंक्लूड करना है जो उस वीडियो से रिलेटेड लोग Facebook पे सर्च कर सकते हैं लिख के। तो मैं एग्जाम्पल से बताता हूँ, पहले एक लाइन लिख लेता हूँ फिर आपको बताता हूँ। तो यहाँ पे मैंने क्या किया, देखो एग्जाम्पल लेके चलो, जैसे कि लोग सपोज करो Facebook पे सर्च करें फर्स्ट ईएमआई में क्या-क्या होता है, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे लिखा इस वीडियो में आपको पता लगेगा फर्स्ट ईएमआई में कौन-कौन से चार्जेस होते हैं। तो जब भी कोई ये लिखेगा Facebook पे फर्स्ट ईएमआई में कौन-कौन से चार्जेस होते हैं, तो मैंने इसमें डिस्क्रिप्शन में वो कीवर्ड डाल दिया कि भाई अगर कोई ये लिखता है तो मेरी वीडियो उसको दिखा देना। ऐसे ही आप कोई वीडियो डाल रहे हो, सपोज आपने फनी वीडियो डाली किसी बच्चे की, तो आप क्या लिखोगे कि इस वीडियो में एक, इस ये वीडियो फनी बच्चे की है और आपको इसे देखकर बहुत हंसी आएगी। तो इस तरीके से जो फनी वीडियो लिखेगा कोई, उसको आपको डिस्क्रिप्शन में डाल देना है और बता देना है इसमें एक बच्चा खेल रहा है और खेलते खेलते ऐसा हुआ, मतलब जो भी चीज़ है उसमें आपको एक दो लाइन में डिस्क्राइब कर देना है और बीच में जो भी वीडियो है वो उससे रिलेटेड कीवर्ड को यूज़ कर लेना है। तीसरी चीज़ आती है हैशटैग। बहुत सारे लोग बोलते हैं कि भाई दुनिया भर के ट्रेंडिंग जो वीडियो चल रही है उनके हैशटैग कॉपी कर दो और आपकी रील या वीडियो वायरल हो जाएगी। ऐसा नहीं होता। आपको क्या करना है, जैसे कि आपकी वीडियो किस चीज़ से रिलेटेड है, मेरी वीडियो ईएमआई से रिलेटेड है, तो एक हैशटैग मैं यहाँ पे लूँगा ईएमआई का, ठीक है। ये मैंने ईएमआई का ले लिया। अब मेरी जो वीडियो है वो मेन टॉपिक क्या है उसका, वो है फाइनेंस का, तो मैं यहाँ पे एक फाइनेंस का ले लूँगा, ठीक है, फाइनेंस के अंडर आती है। अब इसके अलावा मैं क्या ले सकता हूँ, जैसे कि मैं ले सकता हूँ रील, ठीक है, हैशटैग में मतलब रिलेटेड लेने हैं, ये रील ले लिया। एक मैं ले सकता हूँ ट्रेंडिंग, ठीक है, ट्रेंडिंग ले लिया।
और इसके अलावा जिस जिस चीज़ से रिलेटेड है वो हैशटैग, मतलब छः सात हैशटैग, दो तीन अपनी वीडियो से रिलेटेड, दो तीन कॉमन जैसे reel, Facebook trending, Facebook page, आप ये ले सकते हो। ठीक है, तो ये हैशटैग होते हैं। तीन चीज़ों का ध्यान रखना है, डिस्क्रिप्शन, कीवर्ड और हैशटैग, इन तीनों का यूज़ अच्छे से करना है। जब आप ये कर लेते हो, यहाँ से पब्लिक रखना है, इस ऑप्शन को इनेबल ही रखना है और इसको पब्लिश कर देना है। जैसे ही आप पब्लिश करोगे, ये जो वीडियो है आपकी Facebook पर अपलोड हो जाएगी और यहाँ पे आपको रीच भी मिलने स्टार्ट हो जाएंगे। मैं रिफ्रेश करके दिखा देता हूँ, यहाँ पे ये शो होनी स्टार्ट हो जाएगी और यहाँ पे आप देख सकते हो ये अपलोड हो चुकी है और यहाँ पे इसको धीरे-धीरे करके रीच मिलने स्टार्ट हो जाएंगे। और एक चीज़ मैं आपको बोलूँगा, कभी भी ये मत सोचना कि मैंने इतनी वीडियो अपलोड कर दी भाई वायरल नहीं हो रही। कभी भी एकदम से चीज़ें वायरल नहीं होती, डिपेंड करता है कि आप डेली की कितनी वीडियोस डाल रहे हो। ओरिजिनल कंटेंट बना के डालते रहो और धीरे-धीरे आपको खुद महसूस होगा कि आपने 50 वीडियो डाली, 50 में से आपकी 2-3 वीडियो वायरल हो गई, उनसे आपका पेज ग्रो हो गया, उन्हीं से आपको मोनिटाइजेशन मिल जाएगी। और ऐसे ही आप 100 वीडियोज़ डालोगे, 100 में से 10-15 वीडियोज़ चल गई, उन्हीं से आपकी अच्छी खासी कमाई भी हो जाएगी। लेकिन याद रखना, हर वीडियो नहीं चलेगी, हर फोटो नहीं चलेगी। तो ये तरीका है Facebook पे वीडियो अपलोड करने का। फोटो भी इसी तरीके से अपलोड होंगी, डिस्क्रिप्शन, कीवर्ड और टैग्स का ध्यान आपको रखना है। तो इस वीडियो में इतना ही, जल्दी मिलता हूं आपसे एक और धमाकेदार वीडियो के साथ इस कोर्स की। तब तक के लिए Facebook पे काम करना स्टार्ट कर दो, जैसे बताया वैसे करो, लॉन्ग टाइम तक करना, आपको सफलता जरूर मिलेगी। बाय बाय, जय श्री राम।